उन दिनों स्कूलों में यह आम चलन था। यह अलग बात है कि गुरुजी की बीमारी के चलते हमारे यहाँ यह कुछ ज़्यादा चलता था। कुर्सी पर बैठे गुरुजी धीमे स्वर में पाठ बाँचते और हम उनके मुँह से फूटते शब्दों को अपनी किताबों में टीपते रहते। दीवार पर सीमेंट का एक ब्लैक बोर्ड बना था, पर उस पर सालों से चौक नहीं चली थी। गणित के सवाल भी गुरुजी कुर्सी पर बैठे बैठे कक्षा के किसी एक बच्चे को समझा देते और फिर उस बच्चे का जिम्मा होता कि बाकियों को वह उस सवाल को समझाए। तीन गांवों का वह अकेला प्राइमरी स्कूल था। हमारे गाँव के अलावा वहाँ बीच खंडा और ऊपरी खंडा के बच्चे भी आते थे। बीच खंडा और ऊपरी खंडा के बच्चों के आने से पहले हम स्कूल की साफ़ सफ़ाई कर देते थे। छुट्टी के बाद टाट पट्टियाँ समेट कर जगह पर रखते और तब घर जाते। इन सेवाओं के बदले गुरुजी हमको कुछ विशेष अधिकार देते थे। मॉनिटरी और पीटी कराना हमारे जिम्मे होता था। कक्षा में जब सवाल पूछे जाते तो गलत जवाब देने वालों के लिए अजीब दंड विधान था। सही जवाब देने वाला गलत जवाब देने वाले को थप्पड़ मारता था। इसका कोई खास बुरा भी नहीं मानता था, क्योंकि आज जिसको चांटा पड़ा हो सकता है, अगली रोज वह भी किसी और को चांटा मारे। गुरुजी खुद किसी को थपड़ियाने की स्थिति में नहीं थे। टीबी ने उनके शरीर को जर्जर कर दिया था। वह खासे गुस्सैल हो गए थे और भूलने की एक नई बीमारी उनको घेरने लगी थी। कुर्सी से भी वह बमुश्किल उठ पाते थे। पांचवी कक्षा में तेरह बच्चे थे, दस लड़कियाँ और तीन लड़के। उन दिनों पांचवीं की बोर्ड परीक्षाएँ होती थी। गुरुजनों का ध्यान पांचवीं कक्षा पर ही होता था। हमारे प्राथमिक विद्यालय तलखंडा में पाँचों कक्षाओं में कुल मिलाकर पचास एक बच्चे रहे होंगे। एक गुरुजी किस किस को देखते फिरते, सो मॉनिटरों के भरोसे काम चलाया जाता था। अच्छी बात यह थी कि तब पहाड़ों में बहुत छोटे बच्चे स्कूल नहीं जाते थे। गाँव को स्कूल से जोड़ने वाली पगडंडियाँ इतनी सक्रिय और उबड़ खाबड़ होती थी कि अगर पैर रपटा तो चलने वाला किसी गहरी खाई में ही मिलेगा। ऊपर से उन बियाबान रास्तों में बाघ, भालू, भेड़िए और सांप जैसे जंगली जानवरों की भरमार होती थी। सुनसान बाटों पर खतरों की आशंकाएँ इतनी डरावनी होती थी कि कोई जोखिम उठाने को तैयार नहीं होता था। ऐसे में अधिकतर बच्चे बड़े और अच्छी डील डॉल वाले होते थे। उन्हीं में से किसी एक दबंग को मॉनिटर बनाया जाता था। हमारे स्कूल की चार कक्षाएँ भी मॉनिटरों के भरोसे चला करती थी। स्कूल में कुल दो कमरे थे। बड़े कमरे में गुरुजी रहते, छोटे में पांचवीं कक्षा चलती और इन दो कमरों के बाहर फैले लंबे बरामदे में शेष चार कक्षाएँ बैठा करती थी। गुरुजी कक्ष को और मॉनिटर बरामदे को संभाला करते थे।
कक्षा में वह हमारा आखिरी दिन था। अगले दिन हमको गत्ते और कलम दवात के साथ स्कूल में हाजिर होना था। परीक्षा केंद्र हमारे स्कूल में ही था। वहाँ अगल बगल के तीन और स्कूलों के तीस एक विद्यार्थी पहुँच चुके थे। गुरुजी की मदद के लिए नज़दीकी स्कूलों से दो गुरुजी पहले ही हमारे यहाँ आ चुके थे। शेष कक्षाओं को तीन दिन के लिए छुट्टी दे दी गई थी। गुरुजी ने हमसे खूब तैयारियाँ करवाई थी। उस सुबह वह आखिरी बार हमारा ज्ञान परख रहे थे। उन्होंने कुंवरी को खड़ा करके तेरह का पहाड़ा पूछा। वह आधे तक बोल पाई और फिर चुप हो गई। गुरुजी का पारा चढ़ गया। कुंवरी के पीछे मैं बैठा था। मुझसे पूछा गया तो मैंने पूरा पहाड़ा सुना दिया। गुरुजी ने आदेश दिया, इसको दो थप्पड़ मार। कुंवरी रोज ऊपरी खंडा से मील भर उतराई नाप कर पहले हमारे घर आती थी। वह हमारे लिए दूध लाती थी। माँ उसको कुछ खिलाती पिलाती, ठेकी खाली कर उसको थमाती और फिर हम दोनों घर से साथ साथ स्कूल जाते थे। मेरे घर से स्कूल को जोड़ने वाली पगडंडी पर चलते हुए हमारी खूब बातें हुआ करती थी। उन्हीं बातों में से किसी दिन यह बात भी निकल आई थी कि उसकी माँ उसको जन्म देते ही चल बसी थी। चार साल तक उसको दादी ने पाला और फिर उसके पिताजी नई माँ लेकर आ गए। कुंवरी को मेरी माँ ज़्यादा अच्छी लगती थी। मेरी माँ भी उसको खूब लाड़ करती थी। माँ ने भी बचपन में अपनी माँ को खोया था। कुंवरी के पिताजी खेती किसानी के साथ डंगर भी पालते थे। दूध घी बेचकर वह अपनी जीविका चलाते थे। नई माँ से कुंवरी का एक भाई हुआ और एक बहन। भाई आठ साल का हो चुका था, लेकिन वह स्कूल नहीं आता था। कुंवरी बताती थी कि वह बोल नहीं पाता। भाई से छोटी बहन अभी चार साल की थी। हम स्कूल में भी साथ साथ बैठा करते थे। कुंवरी के पास जब स्याही नहीं होती थी, तब मैं उसकी दवात में स्याही की एक टिक्की डाल दिया करता था। कॉपियाँ उसके पास होती थी, लेकिन किताबें वही जो गाँव का कोई सीनियर मुफ़्त में उसको दे देता था। ऐसे में वो कई बार मुझसे मांगकर एक आध दिन के लिए मेरी किताब ले जाती थी। छुट्टी के बाद वह तलखंडा से ऊपरी खंडा तक की खड़ी चढ़ाई नापती और देर शाम घर पहुँचती। थकान के मारे वह अक्सर खाना खाने से पहले सो जाती थी। वह कहती थी कि सबसे तेज भूख तब लगती है जब कोई खाली पेट सो जाए और बीच रात में नींद टूट जाए। उस समय पेट में जो आग धधकती है वह बेचैन कर देती है। एक रात वह कुछ बचा खुचा खाना ढूँढने चुपके से रसोई में घुसी तो नई माँ ने उसको बुरी तरह डांट दिया था। इस छोकरी को इतनी भी अक्ल नहीं कि बंद कमरे में यूँ नहीं घुसा जाता।
उसके पिता और नई माँ रसोई में सोया करते थे, कमरे में तीनों भाई बहन रहा करते थे। उसका दिन आने दाने में बीत जाता था, ऐसे में उसका होमवर्क अक्सर मैं निपटा दिया करता था। अपना दुखड़ा मुझे सुनाकर वह शायद कुछ हल्की हो जाती थी, लेकिन मैं उसकी बहुत सारी बातें तब नहीं समझ पाता था। वो अबूझी बातें जब मैं माँ से पूछता तो वह जवाब देने के बजाय उदास हो जाती थी। अब गुरुजी ने संकट में डाल दिया था। पता होता कि परिणाम ऐसा होगा तो मैं आधे पहाड़े से आगे नहीं बढ़ता। मैंने बाएँ हाथ से कुंवरी का दायां कान पकड़ा और नाम भर के लिए उसके बाएँ गाल पर एक हल्की चपत मार दी। इधर आ, गुरुजी ने फुंफकारते हुए कहा। मैं जैसे ही गुरुजी के सामने पहुँचा, एक जोरदार चांटा मेरे गाल पर पड़ा, आँखों के आगे अंधेरा छा गया। इसको बोलते हैं थप्पड़, समझ में आया कि नहीं? मैंने मुंडी हिलाकर हामी भरी। तब मुझे क्या घूर रहा है? जा उसको थप्पड़ मार। कुंवरी के पास गया तो उसके चेहरे पर एक विनय भाव पसरा था, जैसे कह रही हो, धीरे मारना। लेकिन गुरुजी की नज़र मुझ पर थी। मैंने अपने बाएँ हाथ से उसका दायां कान पकड़ा और बाएँ गाल पर एक चांटा रसीद दिया। वह बुरी तरह हिल गई गिरते गिरते बची। मैंने गुरुजी की तरफ़ देखा, दूसरे गाल पर कौन मारेगा? तब मैंने दाहिने हाथ से उसका बायां कान पकड़ा और दाहिने गाल पर चांटा जड़ दिया। पहले के मुकाबले यह खासा हल्का पड़ा। बायां हाथ दाहिने के मुकाबले कम काम करता है, यह जानकर मुझे अच्छा लगा। उसके बाद गुरुजी के निर्देश पर मैंने कुंवरी को तेरह का पूरा पाड़ा याद करवाया। अगली सुबह जब कुंवरी दूध लेकर मेरे घर आई तो उसके गाल पर मेरी उंगलियों के हल्के निशान मौजूद थे। तूने कल से मुँह नहीं धोया क्या? मैंने पूछा। सुबह धोया तो था, उसने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। तब थप्पड़ का यह निशान क्यों नहीं धुला? निशान कहाँ, यह तो छाप है, तेरे हाथ की छाप। मैं चुप हो गया, क्या कहता? इतना मैंने ज़रूर पूछा कि घर में किसी और ने भी वह छाप देखी है या नहीं। मुझे कौन देखेगा? उसने बेपरवाह होकर कहा। मैं देर तक चुप रहा। शायद मेरी उदासी भांप कर उसने कहा, तू दिखने में मरियल है पर तेरी उंगलियों में बड़ी जान है। फिर वह खिलखिलाकर हँसी और उसका साथ देने के लिए मैं नहीं हंस पाया। बोर्ड परीक्षा संपन्न हुई। गणित में तेरह का पहाड़ा भी आया था। हमारी कक्षा के सारे बच्चे पास हो गए। गर्मियों की छुट्टियाँ पड़ गई। दूध अब कुंवरी के पिताजी लाने लगे थे। नया सत्र शुरू हुआ और मैं जूनियर हाई स्कूल में दाखिल हो गया। नया स्कूल हमारे गाँव से और कुंवरी के गाँव से लगभग बराबर दूरी पर पड़ता था। पहले दिन मैंने उसको अपनी कक्षा में ढूंढा, अगले दिन दूसरे सेक्शन में जाकर भी देखा, पर वह नहीं मिली। ये बचपन की बातें हैं, बहुत पुरानी बातें।
आज की नई बात यह है कि सालों बाद इस बार मैं गाँव गया। हमारे गाँव सहित दर्जन भर गाँवों के समखंडा बाज़ार में उन दिनों केवल चार दुकानें हुआ करती थी, लेकिन आज यह दर्जनों दुकानों से पटा व्यापार केंद्र है। मैंने सड़क किनारे खाली एक जगह देखकर वहाँ गाड़ी पार्क की तो बगल में बनी चाय की दुकान से एक लड़का दौड़ता हुआ आया। यह ज़मीन हमारी है बाबूजी, पार्किंग के पैसे लगेंगे। पैसे ले लो भाई, वहाँ दुकान में मालकिन को दे दो। मैं दुकान में पहुँचा और चाय पीते नाश्ता करते ग्राहकों के बीच एक बेंच पर बैठ गया। मुझे भूख लगी थी और चाय की तलब भी। एक अधेड़ औरत पराठे सेकने में व्यस्त थी और ऑर्डर लेने का काम भी फुर्ती से निपटा रही थी। एक लड़का ऑर्डर सप्लाई करने में, जबकि दूसरा बर्तन धोने में व्यस्त था। छप्परनुमा उस रेस्टोरेंट के काउंटर पर पक्षाघात का शिकार एक आदमी बैठा था जो कुछ भी नहीं कर रहा था, सिवाय उस औरत की बातें सुनने के। वह काम पर लगी थी और बदस्तूर बोलती जा रही थी। उसकी बातें सुनकर कुर्सी पर धंसा वह आदमी कभी मुस्कुराता, कभी उदास होता और कभी अस्पष्ट स्वर में कुछ बुदबुदाता। भीड़ ज़्यादा थी, सो देर तक वहाँ बैठने के बावजूद मेरे पास कोई ऑर्डर लेने नहीं आया। आखिरकार मैं खुद उस औरत के पास गया और बोला, मैं भी नाश्ता करूँगा, साथ में चाय भी भिजवा दीजिए। छोटे पहाड़ी कस्बों में चेहरे अमूमन जाने पहचाने होते हैं। मुझे घूर कर उसने पूछा, कहाँ से आ रहे हैं? नोएडा से। जाओगे कहाँ? तलखंडा। समझ गई। मुझे अपनी नज़रों से पूरा नापने के बाद वह बोली, बैठो, भेजती हूँ चाय नाश्ता। छोले पराठे मय चटनी खाकर और चाय पीकर मैं भुगतान करने गया। चाय नाश्ता और एक दिन के लिए गाड़ी की पार्किंग कितना हुआ? कुछ भी नहीं। पराठे बेचते हुए उसने तिरछी नज़र मुझको देखा, लेकिन क्यों? तूने मुझे तेरा का पहाड़ा सिखाया था ना? कहते हुए वह ज़ोर से हँसी। वक्त के साथ चेहरे बदल जाते हैं, पर हँसी नहीं बदलती। उस हँसी को मैं पहचान गया। बेलन से इशारा कर उसने बताया, यह मेरा आदमी है। फाजिल पढ़ने से बैठ गया है, तब से दुकान मुझे संभालनी पड़ती है। फिर वह उस आदमी से मुखातिब हुई, इसने मुझे थप्पड़ मारा था। दो दिन तक इसकी उंगलियाँ मेरे गाल पर छपी रही। कहते हुए वह फिर ज़ोर से हँसी। इस बार उसका साथ देने के लिए मैं भी हंस दिया।